नमस्कार दोस्तों, शाहरुख खान के लिए एक बार फिर 2023 लकी साबित हुआ और अब वो लोगों के दिलों पर राज कर रहे हैं। अभिनेता की पहले पठान और अब जवान भी ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। फिल्म भले ही बॉलीवुड हो, लेकिन इसमें पूरी तरह से साउथ का टच देखने को मिलता है। फिल्म के निर्देशक एटली से लेकर इसमें साउथ के कई स्टार्स ने भी काम किया है। फिल्म की लीड हीरोइन भी साउथ की लेडी स्टार है और इसमें विजय सेतुपति भी अहम रोल में नजर आ रहे हैं। शाहरुख के अलावा जवान में संजय दत्त भी नजर आ रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म में एक खास रोल निभाने के लिए एक साउथ सुपरस्टार को भी अप्रोच किया गया था, लेकिन उसके इनकार करने के बाद ये बॉलीवुड अभिनेता के खाते में फिल्म आ गई। जी हाँ, ये बात बहुत ज्यादा लोग नहीं जानते कि शाहरुख खान की जवान का एक खास रोल पुष्पा स्टार Allu Arjun को ऑफर हुआ था। हालांकि उन्होंने इसे करने से मना कर दिया था और हाल ही इस बात का खुलासा हुआ है। हैदराबाद के एक सूत्र का कहना है कि निर्देशक एटली जवान में प्री क्लाइमैक्स सीक्वेंस में एक बड़े साउथ स्टार को लाने के इच्छुक थे, लेकिन पुष्पा दी राइज के बाद Allu Arjun Shahrukh Khan की जवान नहीं करना चाहते थे। दरअसल फिल्म में मेकर्स Allu Arjun को सिर्फ एक कैमियो रोल में लेना चाहते थे और ऐसी भूमिका करने के लिए पुष्पा स्टार एक्साइटेड नहीं थे। उनके Reject करने के बाद संजय दत्त ने इस फिल्म में एंट्री ली। बताया जाता है कि Allu Arjun ने एक खास वजह से इस प्रोजेक्ट को Reject कर दिया था। जानकारी के मुताबिक पुष्पा दी राइज के बाद Allu Arjun पुष्पा के सीक्वल के रूप में अपनी स्थिति को और मजबूत करना चाहते हैं। मालूम हो कि जवान की शूटिंग पुणे, मुंबई, हैदराबाद और चेन्नई समेत देश के अलग-अलग हिस्सों में की गई है। वो फिलहाल पुष्पा दी रूल पर ही पूरी तरह से फोकस्ड है, जिसका देश और दुनिया भर के मूवी लवर्स बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक Allu Arjun अपने व्यस्त काम के बोझ के कारण फिल्म के लिए हाँ नहीं कह सके। इसी बीच एटली और अल्लू के बीच सहयोग को लेकर कई अटकलें लगाई जा रही हैं। जवान के निर्देशक ने कुछ दिन पहले इस खबर की पुष्टि की थी और फैंस से वादा किया था कि जल्द ही अच्छी खबर आने वाली है। यानी आने वाले वक्त में हो सकता है कि एटली अब Allu Arjun को लेकर अगली फिल्म का निर्माण करें, लेकिन इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliQ India.